हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 3.2 Matrices का क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं क्या है। मोस्ट वीआईपी क्वेश्चन है, ध्यान से करना। क्या है, ए मैट्रिक्स हमें दे रखी है जीरो माइनस का tan alpha by two, tan alpha by two और zero. I is the identity matrix of order two. I जो है आइडेंटिटी मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर क्या दे रखा है टू, मतलब टू बाई टू की मैट्रिक्स है। इसको देखते हुए हमें left hand side equal to right hand side prove करनी है। तो देखिए कैसे करेंगे, ध्यान से देखो। सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड पे ध्यान दो, यहां पे क्या है आई प्लस ए है, तो लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलते हैं हम पहले। यहां पे है हमारे पास आई प्लस ए मैट्रिक्स। आई क्या है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, क्या हो जाएगी वन जीरो जीरो वन। इसको ऐड करना है हमें ए मैट्रिक्स में, क्या है जीरो माइनस का टेन अल्फा बाय टू, फिर टेन अल्फा बाय टू और जीरो। इनकी एडिशन करो, क्या आएगा यहां पे वन की जीरो में एडिशन वन, फिर माइनस का tan alpha by two, tan alpha by two में जीरो ऐड करेंगे तो ये भी क्या आ जाएगा टेन अल्फा बाय टू, और वन में जीरो ऐड करेंगे तो वन आ गया। ये आ गई लेफ्ट हैंड साइड। अब हमें चलना है राइट हैंड साइड पे। मेन चीज जो काम है राइट हैंड साइड का ही है, क्योंकि बड़ी कैलकुलेशन वही है। यहां पे सबसे पहले क्या दे रखा है आई माइनस ए। पहले आई माइनस ए निकाल लो बच्चों। आई माइनस ए क्या निकलेगा, आई की वैल्यू क्या है one zero zero one, minus करना है ए मैट्रिक्स, क्या है जीरो माइनस का tan alpha by two, tan alpha by two और जीरो। तो क्या आ जाएगा यहां पे रिजल्ट, ध्यान से देखो। वन माइनस जीरो करेंगे तो one, zero minus of minus करेंगे तो क्या हो जाएगा tan alpha by two, zero minus tan alpha by two करेंगे तो माइनस का टेन अल्फा बाई टू, और वन माइनस जीरो करेंगे तो वन आ जाएगा। समझ में आ गई बात, वन माइनस अल्फा आ चुका। हमें निकालना क्या है वन माइनस अल्फा की इससे मल्टीप्लाई, तो मतलब इस रिजल्ट की one tan alpha by two और माइनस का tan alpha by two one, इसकी मल्टीप्लाई किससे करनी है हमें कोस अल्फा माइनस का sine alpha, sine alpha cos alpha से। यही तो है लेफ्ट हैंड साइड हमारी, ठीक है। अब इसकी मल्टीप्लीकेशन को मूव ऑन कराते हैं अपने नेक्स्ट पेज पे, क्योंकि बड़ी कैलकुलेशन होगी तो इसलिए हम नेक्स्ट पेज पे शिफ्ट कर जाते हैं। तो यहां पे देखो हमें क्या करना है, रो की कॉलम वाइज मल्टीप्लाई करनी है। पहले वन की कोस अल्फा से करेंगे तो क्या आएगा यहां पे वन की कोस अल्फा से कोस अल्फा। फिर हमने क्या करना है टेन अल्फा बाई टू की साइन अल्फा से करनी है, तो प्लस का क्या आ जाएगा साइन अल्फा इंटू में tan alpha by two, clear. फिर इसकी वन की इससे करेंगे तो क्या आएगा माइनस का साइन अल्फा और फिर प्लस में cos alpha into tan alpha by two.
फिर इसकी इससे करो, क्या आएगा, कोस अल्फा माइनस का साइन रहेगा इंटू में टेन अल्फा बाय टू, फिर वन की साइन अल्फा से करेंगे तो प्लस का साइन अल्फा। फिर इसकी इससे करो, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो क्या आ जाएगा यहाँ पे sine alpha into tan alpha by two, और वन की कोस अल्फा से करेंगे तो प्लस का कोस अल्फा। ये चीज समझ में आ गई या नहीं आ गई? प्रोडक्ट किया हमने और कुछ भी नहीं किया है। अब मेन काम जो आता है यहाँ पे फॉर्मूलाज का है। ट्राइगोनोमेट्री के फॉर्मूले क्या क्या बनेंगे यहाँ पे देखो, सारी की सारी टर्म जो है आपका एंगल हाफ दे रखा है, अल्फा बाई टू है, यहाँ पे अल्फा है, यहाँ पे अल्फा है, तो सभी के फॉर्मूले हमें हाफ एंगल में लिख लेने हैं। ध्यान से देखो क्या क्या फॉर्मूले हम यहां लगाएंगे। टेन अल्फा बाई टू किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों, sine alpha by two upon में कोस अल्फा बाई टू, कोई दिक्कत नहीं है, पता है सर हमें। उसके बाद देखो साइन टू अल्फा का फॉर्मूला क्या होता है, two sine alpha cos alpha. अब अगर हमें साइन अल्फा का फॉर्मूला चाहिए तो हम यहां पे क्या करेंगे, इसका हाफ कर रहे हैं तो यहां पे भी एंगल्स का हाफ हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, two sine alpha by two cos alpha by two. Sine alpha की जगह भी पता लग गया फॉर्मूला। अब कोस अल्फा के दो फॉर्मूले होते हैं हमारे, क्या होता है, एक तो one minus two sine square alpha by two, और एक दूसरा फॉर्मूला होता है हमारा कोस की फॉर्म में two cos square alpha by two. इन फॉर्मूलाज का यूज करेंगे हम। अब यहां पे देखो यूज किस तरीके से कर रहे हैं। सबसे पहले देखो हमारे पास क्या है यहां पे कोस अल्फा। सबसे पहले क्या है कोस अल्फा, तो यहां पे कोस अल्फा किसके इक्वल हो जाएगा हमारा one minus two sine square alpha by two. तो यहां पे फॉर्मूला लगाते हैं one minus two sine square alpha by two plus में यहां पे क्या है sine alpha into tan alpha by two को क्या लिख सकता हूं मैं, sine alpha by two upon में cos alpha by two. Clear है? नेक्स्ट आ जाओ, यहां पे क्या है माइनस का साइन अल्फा है तो क्या आ जाएगा माइनस का साइन अल्फा का फॉर्मूला क्या है two sine alpha by two cos alpha by two, put कर दो। यहां पे क्या आ जाएगा two sine alpha by two cos alpha by two, फिर प्लस में कोस अल्फा आ गया यहां पे। अब यहां पे फॉर्मूला हमारा लगेगा two cos square alpha by two minus one का, two cos square alpha by two minus one into tan alpha by two का क्या लगा देंगे sine alpha by two upon में कोस अल्फा बाई टू। ये हो गया काम। नेक्स्ट आ जाओ, यहां पे माइनस का कोस अल्फा है और साथ में क्या दे रखा है टेन अल्फा बाई टू, तो यहां पे क्या हो जाएगा माइनस का साइन कोस अल्फा का फॉर्मूला क्या लगाएंगे two cos square alpha by two Minus one into sine alpha by two upon में कोस अल्फा बाय टू, फिर प्लस में साइन अल्फा का formula two sine alpha by two cos alpha by two. अब इस तरफ आ जाओ, साइन अल्फा का फॉर्मूला लगाओ, क्या आएगा two sine alpha by two cos alpha by two into tan alpha by two का क्या हो जाएगा sine alpha by two upon में कोस अल्फा बाय टू, फिर प्लस का साइन कोस अल्फा है यहां पे ये साइन स्क्वायर का लगेगा one minus two sine square alpha by two. जहां पे माइनस वाली टर्म है ना वहां पे तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा, प्लस वाली टर्म जहां पे भी है सारी प्लस की वहां पे one minus two sine square alpha by two लगेगा। अब देखो कैलकुलेट करके इसको क्या आया, ध्यान से, यहां पे हम फॉर्मूला लगाना भूल गए, इसको क्या लिखेंगे हम two sine alpha by two into cos alpha by two. तो यहां पे देखो कोस अल्फा बाय टू से कोस अल्फा बाय टू कट गया, तो पहली टर्म में क्या आ गया मेरे पास one minus two sine square alpha by two और प्लस में two sine square alpha by two आ जाएगा या नहीं आ जाएगा। नेक्स्ट आ जाओ, यहां पे क्या कैंसिल आउट हो रहा है हमारा, देखते हैं कैंसिल आउट करके कुछ। सबसे पहले देखो यहां पे ये एज इट इज रहेगा हमारा माइनस का two sine alpha by two cos alpha by two, इसके अंदर मल्टीप्लाई करो तो क्या बनेगा, ध्यान से देखो, प्लस का टू कोस, एक कोस से कोस कट जाएगा, cos alpha by two sine alpha by two और माइनस में क्या रह जाएगा वन। यहां पे इसकी वन से मल्टीप्लाई होगी तो ये क्या हो जाएगा माइनस का sine alpha by two upon में कोस अल्फा बाय टू। आगे आ जाओ, यहां पे, यहां पे भी देख लो, इससे ये कैंसिल आउट हो गया हमारा, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट पे, यहां पे इसके अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस का two cos square alpha by two into sine alpha by two cos alpha by two, minus अंदर आएगा तो प्लस का sine alpha by two upon में कोस अल्फा बाय टू। क्लियर हो गया। और यहां पे क्या दे रखा है हमें प्लस का two sine alpha by two cos alpha by two. फिर थोड़ा सा स्पेस छोड़ के इसको सिंप्लीफाई करेंगे। यहां पे क्या दे रखा है हमें कोस अल्फा बाय टू से ये कट गया तो two sine alpha by two और साइन अल्फा बाय टू क्या हो गया two sine square alpha by two plus में one minus two sine square alpha by two, ये इससे कट गया। यहां पे कोस अल्फा बाय टू से ये कटेगा तो टू को माइनस का two cos alpha by two sine alpha by two है, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, नेक्स्ट टाइम में कर देंगे। यहां पे देखो क्या बन गया, इससे ये कैंसिल आउट तो क्या आ गया वन, यहां पे ये कैंसिल आउट हो चुका, माइनस का sine alpha by two cos alpha by two क्या हो गया, माइनस का टेन अल्फा बाय टू। यहां पे देखो ये हमारा इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, sine alpha by two cos alpha by two क्या आ गया टेन अल्फा बाय टू, और यहां पे क्या बच गया मेरा वन, ये आ गया मेरे पास। अब ध्यान से अगर आप देखो तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड क्या आई थी one minus tan alpha by two और टेन अल्फा बाय टू वन, और राइट हैंड साइड भी क्या आ गई one minus tan alpha by two tan alpha by two one. तो यहां पे हम क्या लिख सकते हैं अब, left hand side is equal to किसके आ गई हमारी राइट हैंड साइड के, हैंस प्रूव्ड। ये कैलकुलेशन थोड़ी सी ध्यान से करनी है आपको बस, जहां पे भी ये नेगेटिव है वहां पे आपको कोस वाला फॉर्मूला लगाना है, पॉजिटिव की जगह हमें साइन वाला फॉर्मूला लगाना है और इसको कैलकुलेट करना है। बस ध्यान से करना, थोड़ी सी कैलकुलेशन इतनी ज्यादा टफ नहीं है, ट्वेल्थ क्लास में हो आप, बट मैं ये मानता हूं थोड़ी सी तो टफ है, तो ध्यान से करनी है कैलकुलेशन, हो जाएगी। कोई भी दिक्कत लगे मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.